स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन यूट्यूब क्लास में। और आज मैं आप लोगों के लिए If Poem जो रुडयार्ड किपलिंग ने लिखी है इसका एक्सप्लेनेशन करने जा रहा हूँ। ये If Poem सन 1895 में रुडयार्ड के द्वारा लिखी गई थी। तो पोएम को शुरू करने से पहले about the poet Rudyard Kipling, ये एक British writer, a poet and a novelist थे। कि ये एक ब्रिटिश राइटर के होने के साथ साथ ये एक कवि और एक उपन्यासकार भी थे। इनका जन्म ब्रिटिश भारत अर्थात बम्बई में 1865 में हुआ था। नाइनटीन सेंचुरी के अंत में और ट्वेंटिथ अर्थात बीसवीं शताब्दी में ये अंग्रेजी के प्रोज और पोइट्री, I mean गद्य एंड पद्य दोनों में ही फेमस राइटरों में से एक फेमस राइटर रुडयार्ड किपलिंग भी थे। 1907 में गवर्नमेंट ने इन्हें लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ से सम्मानित भी किया गया और ये एक ऐसे युवा राइटर थे जिन्हें इंग्लिश लैंग्वेज के पहले नोबेल प्राइज़ होने का इन्हें सम्मान मिला था। इन्हें ब्रिटिश में पोइट लॉरियशिप और नाइटहुड की उपाधियों से भी सम्मानित किया था। अगर हम रुडयार्ड किपलिंग के एजुकेशन की बात करें तो 1878 में देवोन के वेस्ट वार्ड के यूनाइटेड सर्विस कॉलेज में इन्होंने एजुकेशन के लिए एडमिशन लिया था। बाद में वहाँ से उन्होंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की। इनकी एक इच्छा थी कि ये, अ, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जाए, लेकिन इनके पास में पर्याप्त रूप से पैसों की कमी थी, जिसके कारण से ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में नहीं गए। दूसरी बात ये कि इन्होंने अप्लाई तो किया था, लेकिन इन्हें वहाँ पर जाने के लिए स्कॉलरशिप भी नहीं मिली थी। इनकी डेथ 1936 में लंदन यूके में हो गई थी। अब हम अगर रुडयार्ड किपलिंग के क्रिएशन की बात करें तो इन्होंने क्रिएशन में बहुत कुछ किया था, जैसे कि the story of the Gatsbys, जो कि 1888 में इन्होंने फर्स्ट, अ, स्टोरी लिखी थी। उसके बाद में इन्होंने plain tales from the hills, ये स्टोरी भी इन्होंने 1888 में लिखी थी। उसके बाद में इन्होंने the light the field, जो कि 1890 में लिखी थी। अगर हम पोएम्स की बात करें तो मंडल है जो 1890 में लिखी गई, गूंगा दिन 1890, इफ 1895 में ये पोएम लिखी गई। दूसरी, ये एक स्टोरी राइटर भी थे।
और आपने जंगल बुक मूवी भी है, बुक भी है, एक सीरियल भी आता है, यदि आपने देखा हो तो इसको भी 1895 में रुडयार्ड किपलिंग ने ही लिखा था। दूसरा है लाइफ्स की बाधा रिक्की टिक्की, जो कि 1894 में रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा लिखा गया था। तो ये सब रुडयार्ड किपलिंग ने अपनी लाइफ में अचीव किया था और जिसके कारण से इन्हें काफ़ी प्रसिद्धि भी प्राप्त हुई थी। अब हम Poem की बात करें तो इफ़, जो कि 1895 में लिखी गई थी। तो शुरू करते हैं हम poem. First of all about the poem. तो ये जो Poem है रुडयार्ड किपलिंग अपने सन, अपने जो पुत्र हैं, उसका जो पुत्र है जॉन किपलिंग, उसको इंडिकेट अर्थात उसको समझाते हुए Poem को बता रहे हैं। आई I mean mean, वो अपने बेटे जॉन किपलिंग को बोल रहे हैं, उनको बता रहे हैं, उसको समझा रहे हैं। इस Poem के द्वारा वो कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि उसे अपने चरित्र में कुछ गुण लाने के लिए कुछ गुण लेकर आने चाहिए। जो पोइट है किपलिंग, वो अपने बेटे से कहते हैं कि तुम्हें सबसे पहले तो अपने जो कैरेक्टर है उसमें कुछ अच्छे गुणों का विकास करना चाहिए, जिससे तुम सही अर्थ में एक ह्यूमन, एक मनुष्य कहला सको। और उसे समझाते हुए कहते हैं कि चाहे कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, कठिन से कठिन परिस्थिति क्यों ना हो, उन परिस्थितियों में भी तुम्हें हमेशा शांत रहना चाहिए और विश्वास से भरा हुआ हो, धैर्यवान, और आपको हमेशा हेट अर्थात घृणा से हमेशा काफ़ी दूर रहना चाहिए। अर्थात बिल्कुल भी अपने मन में चाहे आप कितना भी बड़ा व्यक्ति क्यों ना बन जाओ, आपको कभी भी किसी से घृणा नहीं करनी चाहिए। और जीवन में बड़े-बड़े नुकसान होने पर भी आपको हमेशा सहनशील रहना चाहिए। आपके पास में जोखिम उठाने का साहस भी होना चाहिए और अंतिम सांस तक आपको लगातार काम करते रहना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए। वो ये सब बातें अपने बेटे को समझाते हुए कह रहे हैं और वो कह रहा है कि आपको एक बात और ध्यान रखनी है, यदि अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो तो सभी के साथ में आपको समान रूप से व्यवहार करना चाहिए। दूसरी बात कि आपको अपना जो टाइम है उसको कभी भी वेस्ट नहीं करना है, आपको समय का पूरा और अच्छा सदुपयोग करना है। यदि तुम ये सब कुछ करते हो तो तुम जीवन में कुछ भी प्राप्त कर सकोगे। कि जीवन में अगर आपने इन सभी चीज़ों को, जो बातें उसने बताई थी, यदि आपने इन चीज़ों को अपने जीवन में उतार लिया तो आपके सामने जीवन की चाहे कितनी बड़ी बाधा क्यों ना हो, आप उन बाधाओं को सॉल्यूट कर दोगे और आप हमेशा आगे बढ़ते रहोगे।
और दूसरी बात, यदि आपने अपने जीवन में इन बातों को अपना लिया तो आप सही अर्थ में एक सही कंप्लीटली ह्यूमन बन जाओगे, मनुष्य बन जाओगे। तो ये सब कुछ बातें जॉन किपलिंग को समझाते हुए उसके जो फादर हैं रुडयार्ड किपलिंग, उन्होंने इस Poem के द्वारा बताई है। और दूसरी बात ये कि हमें भी इन बातों का हमेशा ही पालन करना चाहिए, हमेशा हमें भी इन बातों का ध्यान में रखते हुए लगातार आगे बढ़ते रहना चाहिए। चाहे कोई भी प्रॉब्लम क्यों हो क्यों ना हो, हमें उन प्रॉब्लम से बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए। साहस और सहनशीलता, सहनशीलता से काम लेकर हमें लगातार उन प्रॉब्लमों को इग्नोर करते हुए हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो अब शुरू करते हैं हम Poem. लेकिन अगर मैं आपको अभी Poem बताऊंगा तो ये जो वीडियो है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं इस Poem को आपको सेकंड पार्ट में बताऊंगा। तब तक आप जितना बताया उसको याद कीजिए, उसको अच्छे से पढ़िए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, bye bye.